हाय फ्रेंड्स, मैं दीपक बोल रहा हूँ और stock guru deepak चैनल में आपका स्वागत है। आज का अपना टॉपिक है market weekly view. Market weekly view में हम लोग देखेंगे 1 मार्च के लेके 5 मार्च तक मार्केट कैसे रहेगा। nifty, bank nifty और जिस स्टॉक के बारे में आपने मुझे पूछा है मैं यहाँ पे कवर करूँगा। दोस्तों, आने वाले वीक के बारे में देखने के पहले हम लोग देखेंगे कि लास्ट वीक में मार्केट कैसे था। तो लास्ट वीक में जो था वीक पूरा एक वॉलेटाइल वीक था। मार्केट ने nifty ने जैसे कि -452 पॉइंट्स वीक ऑन वीक दिया है और bank nifty ने 1000, लेकिन ये पॉइंट कम लग रहे हैं। जैसे कि मार्केट बहुत ऊपर और नीचे ये वीक में किया था। जैसे कि nifty ने हाई किया था 15,176 का हाई किया था, लो 14,467 का लो किया था, क्लोजिंग है 14,622। तो यहाँ पे देखिए कि मार्केट कितना वॉलेटाइल था। अभी जो नेक्स्ट वीक में क्या रेंज हो सकता है, मैंने ऑप्शन चेन के ऊपर देखा जो रेंज है वो रेंज है बहुत ही नैरो रेंज है, 14,800 से लेके 14,500 यानी 300 पॉइंट का। लेकिन आज का वॉलेटिलिटी देख के, जैसे कि करंट वीक में वॉलेटिलिटी हो गया वो देख के लगता नहीं कि ये रेंज में मार्केट हो सकता है। नीचे का रेंज जैसे कि 14,500 को जहाँ पे ऑप्शन चेन में सपोर्ट दिखा रहा है, अगर वो सपोर्ट ब्रेक होता है तो मार्केट 14,000 भी आ सकता है। तो ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस जो बनते हैं वो कभी कभी ब्रेक भी होते हैं, ये याद रखना। और ऊपर भी मार्केट जैसे कि 15,000 भी जा सकता है। जैसे कि 15,000 और 14,000 का अगर हम लोग ये रखेंगे, रेंज रखेंगे, ये बेटर होगा कि आजकल का वॉलेटिलिटी देख के मार्केट बहुत ही वॉलेटाइल है। लास्ट वीक में जिसे हम लोग देखेंगे तो हमको मार्केट में जो क्रैश दिखा तो बहुत बड़ा क्रैश था, यानी कि करेक्शन हम लोग जिसको बोल सकते हैं, क्रैश नहीं। तो ये करेक्शन के बहुत सारे रीज़न थे, जैसे कि यूएस बॉन्ड यील्ड का एक रीज़न था, दूसरा कि वर्ल्ड मार्केट, और जैसा कि यूएस ने सीरिया पे अटैक किया ये भी न्यूज़ था, तो वो भी नेगेटिव इम्पैक्ट कर रहे थे। कोविड के केसेस बढ़ रहे हैं, तो सब मिला के ये जो नेगेटिव न्यूज़ आ गए, प्लस अपना जीडीपी जो था कि वो डिक्लेयर होने वाला था वो मार्केट आवर्स के बाद हुआ, लेकिन जैसे कि फ्राइडे था तो सबने सोचा कि प्रॉफिट बुक कर लें, तो शायद उसी लिए भी कुछ प्रॉफिट बुकिंग हुआ। जैसे कि नेगेटिव न्यूज़ आता है तो सभी लोग सोचते हैं कि अपने पोजीशन स्क्वायर अप करें बिफोर वीकेंड, तो ऐसा कुछ यहाँ पे सिनेरियो हुआ है। और जो अपना जीडीपी आया 0.4 आया, प्रीवियस जीडीपी था -7.5 था, तो ये जीडीपी कंपैरिजन में अच्छा आया है, लेकिन एक्सपेक्टेशन से थोड़ा कम है। इसका इम्पैक्ट मंडे को कुछ होता है कि देखेंगे। वैसे भी अभी हम लोग जैसे कि डाउ का फ्यूचर देख रहे हैं तो वो भी थोड़ा नेगेटिव है, तो ये नेगेटिव में भी कंटिन्यू रहेगा नेक्स्ट वीक में या फिर यहाँ से रिकवर होगा, ये हम लोग चार्ट के ऊपर देखेंगे कि मार्केट कैसे रिएक्ट करता है।
मार्केट ने डाउन ट्रेंड कंफर्मेशन दिया कि नहीं दिया, ये भी हम लोग चार्ट पे देखेंगे। चार्ट पे बहुत सारी चीज़ क्लियर दिखती है। देखो कुछ आगे कुछ नेगेटिव होने वाला है या फिर पॉजिटिव होने वाला है, ये चार्ट अपने आप ही बता देता है। तो हम लोग चार्ट पे जाके देखेंगे। उसके पहले कि नेक्स्ट वीक में क्या क्या इवेंट्स हो सकते हैं। तो 1 मार्च से जैसे कि हमारे ऑटो सेल आते हैं, तो डोमेस्टिक में ऑटो सेल का एक रहेगा, तो ऑटो शेयर के ऊपर आपको देखना पड़ेगा कि उसका कैसा इम्पैक्ट होता है। बाकी जैसे मैंने न्यूज़ देखे तो इतने बड़े जो कि बाहर के कुछ न्यूज़ नहीं है वर्ल्ड मार्केट के, लेकिन फिर भी हमको वर्ल्ड मार्केट फॉलो करना पड़ेगा, क्योंकि वर्ल्ड मार्केट में बाकी सारे न्यूज़ होते हैं, जैसे कि बॉन्ड यील्ड के हो गए या डॉलर के हो गए, जैसे कि डॉलर इंक्रीज हो रहा है तो वो भी हमको देखना है, वो भी हमारे मार्केट के ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट दे सकता है। तो ये सब देखेंगे, प्लस हम लोग देखेंगे लेवल्स। तो चलिए हम लोग चार्ट के ऊपर जाके देखते हैं कि नेक्स्ट वीक के लिए क्या लेवल हो सकते हैं।
तो दोस्तों हम लोग शुरुआत करते हैं यहाँ पे nifty से। तो हम लोग वीकली व्यू देख रहे हैं, तो हम कम्प्लीटली लॉन्ग टाइम फ्रेम से भी देखेंगे, जैसे कि मंथली। अगर मंथली में देखेंगे तो बहुत अच्छा कैंडल बन रहा था, लेकिन यहाँ पे देखें कि अभी जो मंथली का एक कैंडल बना है तो ऊपर से सेलिंग प्रेशर दिख रहा है, ये यहाँ पे नेगेटिव है। और लो ऑफ the month का जो ये बना होगा तो यहाँ पे मैं दिखाता हूँ, जैसे कि ये लो, इसके लिए एक रहेगा कि सपोर्ट रहेगा, अगर वो ब्रेक हो जाता है तो ज़्यादा डाउन जा सकता है। वो लो फिलहाल तो बहुत दूर है, लेकिन जो कैंडल बना है एक नेगेटिव बना है। हम लोग वीकली में देखेंगे तो जैसे कि मैंने bank nifty और nifty में भी कहा था कि वीकली में एक नेगेटिव कैंडल बना है, जो कि nifty में बना था, जो कि बेरिश इंगल्फिन, bank nifty में शूटिंग स्टार बना था। तो ये बेरिश इंगल्फिन आप कैंडल देखोगे तो इसके नीचे क्लोज दिया है, ये बहुत नेगेटिव होता है। अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो ए लो से अगर मैं ये टॉप में जाऊँ तो ये 50% का रिट्रेसमेंट हुआ है, यानी 50% के आसपास यहाँ पे मार्केट करेक्ट हुआ है। तो 50% या 61% से मार्केट कभी कभी यहाँ से रिकवर भी होता है। अगर नहीं होगा तो डायरेक्टली ये लो तक भी आ सकता है। हम लोग डेली में और पिक्चर जो है कि क्लियर हो जाएगा, तो हम लोग डेली में यहाँ पे देखते हैं। तो डेली में हमको ये देखना है कि मार्केट ने डाउन ट्रेंड कंफर्मेशन दिया है कि नहीं दिया है। तो उसके लिए कुछ मैं आपको एक बता देता हूँ। जैसे कि अगर फर्स्ट इसमें देखोगे तो ट्रेंड लाइन अभी तक ब्रेक नहीं हुआ है, लेकिन जो हाइज और लोज है उसके बारे में हम लोग थोड़ा देखेंगे। तो जैसे कि मार्केट ने देखे कि ऊपर जाने के बाद ये हाइज बनाया था और ये लोअर हाई। अगर हम लोग ए लो पकड़ रहे हैं तो लो एंड लोअर लो, तो ये मार्केट ने एक फॉर्मेशन बनाया कि डाउन ट्रेंड कंफर्मेशन का, और जो ये लो था उसको भी नीचे मार्केट ने एक क्लियर कट क्लोज दिया है। ये जो एक सिग्निफिकेंट कैंडल बना है, तो जैसे कि मैं कहता हूँ ऑलवेज सिग्निफिकेंट कैंडल के ऊपर या नीचे क्लोज होता है तो ट्रेंड रिवर्सल होता है। यहाँ पे देखिए कि मार्केट ने एक बार इसके ऊपर क्लोज देने के बाद भी फंसा दिया और नीचे एक गैप डाउन हुआ, ये न्यूज़ के वजह से हुआ था।
लेकिन देखिए कि मार्केट का ट्रेंड जो है कि कभी भी पॉजिटिव होता है तो जो हाई रहेगा, जैसे कि ये पहले हाई था, अगर ये ब्रेक करता तो पॉजिटिव में जाता था। तो यहाँ पे एक बार ये सिग्निफिकेंट कैंडल के ऊपर एक बार ही क्लोज हुआ, फिर से ये रिवर्सल हुआ है। ओवरऑल हम लोग देखेंगे तो मार्केट का जो फॉर्मेशन है, एक ही लोअर हाई और लोअर लो का बना है और एक नया वाला लो भी उसने ब्रेक किया है, तो ये एक थोड़ा शॉर्ट टर्म में डाउन ट्रेंड कंफर्मेशन है। बड़ा डाउन ट्रेंड कभी आ सकता है, ये भी हम लोग सोचेंगे। तो अगर आप सिग्निफिकेंट लो देखोगे मार्केट के, तो ये जो है ये वाले सिग्निफिकेंट लो है। जब ये लो ब्रेक होते हैं, ऑलमोस्ट ये 13,596 के आसपास है, तो एक बड़ा और करेक्शन आ सकता है। बट फिलहाल ये ब्रेक होते हुए मुझे नहीं लग रहा कि हो सकते हैं, मार्केट में कुछ भी हो सकता है। बट जो शॉर्ट टर्म जो डाउन ट्रेंड था, यानी कि मार्केट यहाँ तक आ या फिर यहाँ तक आने का एक मुझे संभावना लग रही है, जो कि एक शॉर्ट टर्म ट्रेंड जो मार्केट ने यहाँ पे बना है। अगर आप ऐसे देखोगे तो ये चैनल भी बन रहा है, डाउन चैनल बन रहा है। तो ये और जैसे कि मैंने कहा कि यूएस के फ्यूचर भी डाउन दिख रहे हैं, तो यहाँ पे न्यूज़ भी कुछ भी आने दो, लेकिन देखिए कि मार्केट को ट्रेंड को फॉलो करना है, तो ये ट्रेंड यहाँ पे निगेटिव दिख रहा है। मार्केट का ट्रेंड जो है कि पॉजिटिव या फिर अपसाइड कभी जाएगा, तो उसके लिए जैसे कि ये सिग्निफिकेंट कैंडल है तो उसका हाई 14,919 के ऊपर जाता है, या फिर ये जो नज़दीक वाला जो ये बना है हाई, नज़दीक वाला हाई जो बना है 15,176, तो उसके ऊपर अगर मार्केट जाएगा, कभी भी जा सकता है, एनी टाइम जब भी जाएगा तो एक जो कि अप ट्रेंड रिज्यूम हो सकता है, तब तक बिल्कुल नहीं हो सकता है। तो नेक्स्ट वीक में क्या हो सकता है कि मार्केट जो है कि एक सिग्निफिकेंट कैंडल के अंदर ये जो है कि ट्रैवल कर सकता है। अगर इसका लो ब्रेक किया तो नीचे वाले, जैसे कि यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ से मार्केट ने ट्रैवल किया यहाँ तक, तो इसका जो हम लोग देख रहे हैं 50% के ऊपर बरोबर है, तो एक सपोर्ट हो सकता है। 50% पे ऊपर बहुत बार मार्केट सपोर्ट लेता है, नहीं लिया तो मैक्सिमम 61 पे लेता है, और 61 के ऊपर एक ट्रेंड लाइन भी आपको दिख रही है। तो यहाँ कहीं अगर मार्केट सपोर्ट लो, ये थोड़ा बाउंस होता है तो भी अपने लिए अच्छा है, अदरवाइज ये 61 पे भी नहीं लेगा तो डायरेक्ट ये जो है कि 100 पॉइंट तक आ सकता है कि यहाँ पे एक ये डिमांड जोन क्रिएट हो सकता है। और ऊपर के लिए मैंने आपको ये लेवल बताया, जैसे कि मैं ऑप्शन चेन के भी लेवल आपको बताया और मेरा भी रेंज बताया था, ऊपर 14, नीचे 14,000, ऊपर 15,000, क्योंकि मार्केट देखिए बहुत वॉलेटाइल है। अगर आप कैंडल देखोगे बजट के बाद, बजट के कुछ दिन और अभी जो कि ये 2 वीक से मार्केट बहुत वॉलेटाइल है, तो रेंज बड़ा लेना पड़ेगा। ये 14,500 जो एक सपोर्ट है ये कभी भी टूट सकता है, लेकिन अगर इसको होल्ड करेगा और एक कैंडल के ऊपर जाएगा तो एक थोड़ा सा हमको उम्मीद हो जाएगी कि मार्केट यहाँ पे कवर हो सकता है। ओवरऑल ट्रेंड जो है कि एक सेटल हुआ है कि डाउन ट्रेंड में सेटल हुआ है। ट्रेंड कभी भी रिवर्स हो सकता है, हमको लेवल देखने। तो करंटली मार्केट ने क्या किया है कि डाउन ट्रेंड एस्टेब्लिश किया है।
मंडे के लिए कौन से लेवल रहेंगे इंट्राडे के लिए जहाँ पे आप बाय या सेल कर सकते हो, ये हम लोग देखेंगे 5 मिनट के कैंडल के ऊपर। तो 5 मिनट के ऊपर हम लोग एक क्लियर कट चार्ट देख रहे हैं यहाँ पे। तो देखिए कि जो पहले वाले लेवल्स है जो कि डेली के भी आए हैं, तो डेली में 14,730 के ऊपर जाता है तो यहाँ पे हम लोग बाइंग के लिए सोच सकते हैं। सेलिंग के लिए सिंपल है कि जो फ्राइडे का जो लो बना था, अगर उसके नीचे मार्केट 15 मिनट भी सस्टेन होता है तो यहाँ पे आपको सेल करना चाहिए। 14,468 का एक लेवल है, ये होगा मंडे के लिए। मोस्ट प्रोबेबली सेलिंग का कॉल ज़्यादा मिल सकता है जहाँ पे जो कि आपको अच्छा डाउन साइड मिल सकता है। बाइंग के लिए आप वेट करके यहाँ पे देखो कि इसलिए मैंने ऊपर वाले लेवल थोड़े हाई वाले दिए। नेक्स्ट हम देखेंगे bank nifty. तो देखिए bank nifty भी जो लास्ट वीक बहुत ही जो कि नेगेटिव परफॉर्मेंस भी दिया है, एक ही दिन ऊपर गया था फिर से गैप डाउन। bank nifty में भी आप ट्रेंड देखोगे जो high lower high low lower low और ये लो भी ब्रेक किया है, तो सेम दोनों ने भी एक डाउन ट्रेंड कंफर्मेशन दिया है। तो मैं जैसे कहता हूँ कि कंफर्मेशन दिया है लेकिन वो ट्रेंड जो है कि कभी भी रिवर्स हो सकता है। तो यहाँ पे जो लो ब्रेक किया है और नज़दीक वाला हाई यहाँ पे, तो ये लेवल जब भी कट के bank nifty मंडे को भी इसके लेवल के ऊपर अगर सस्टेन होता है तो एक ट्रेंड रिवर्सल हो सकता है, बट करंट ट्रेंड जो है कि एक डाउन ट्रेंड है। नेक्स्ट जो लेवल bank nifty के लिए सपोर्ट का आ रहा है 34,200 का ये जो लेवल है यहाँ पे, और उसके बाद है 32,842। तो ये 32,842 ये लेवल क्या है कि जहाँ से bank nifty ने ब्रेकआउट दिया था, तो मोस्ट ऑफ the time ये लेवल पे आके भी बाउंस हो सकता है मार्केट। यहाँ पे रिकवरी का ज़्यादा चांस नहीं लगते हुए मुझे डाउन साइड आने का चांस यहाँ पे ज़्यादा लग रहा है। ऊपर जब भी जाएगा कि अप ट्रेंड रिज्यूम हो सकता है, जब भी ये हाई है 37,232 के ऊपर ही एक जो कि अप ट्रेंड रिज्यूम हो सकता है। तो इस नोट के ऊपर हम लोग देखेंगे इंट्राडे में 5 मिनट के ऊपर मंडे को हम लोग क्या ट्रेड ले सकते हैं। तो यहाँ पे जो भी 5 मिनट के मेरे लेवल थे, यहाँ पे पहले कटने के बाद ये जो नीचे वाला लेवल था डेली का, उसको ज़्यादा रिस्पेक्ट नहीं कर रहा है, तो हम लोग नए लेवल निकाल सकते हैं। Low of the day always, क्योंकि यहाँ पे दो बार इसने सपोर्ट लिया था 34,657 के नीचे, बिल्कुल यहाँ पे शॉर्ट बनता है मंडे को। बाइंग के लिए 35,240 के ऊपर ही बाइंग बनता है। तो ये दो लेवल रहेंगे। नेक्स्ट हम देखेंगे कि जिस स्टॉक के बारे में मुझे आपने पूछा है, तो पहला जो है कि अविनाश जी, उन्होंने रेमंड के बारे में पूछा है। पूरा चार्ट देख लेते हैं। तो रेमंड में यहाँ पे देखिए कि एक अच्छा ब्रेकआउट हुआ है, और ब्रेकआउट के बाद मोस्टली स्टॉक क्या करता है कि ये रिटेस्ट को आ भी जाता है यहाँ पे, या यहाँ से ऊपर जाएगा। करंटली आपने बाय किया होगा तो 360 का यहाँ पे आप टॉप लॉस रख सकते हो, या बाय करना होगा तो यहाँ पे एक वेट करो कि यहाँ पे आके शेयर एक बाउंस दे दे तो आप बाय कर सकते हो। ऊपर वाले जो टारगेट है उसके 380 390 तक भी यहाँ पे ये आ सकता है।
नेक्स्ट जो स्टॉक है GNFC, तो GNFC के बारे में मुझे पूछा है प्रदीप जी करके, उन्होंने इसका पूरा चार्ट देख लेते हैं। तो GNFC का देखिए कि अच्छा मोमेंटम चल रहा है। यहाँ पे अभी जो खड़ा है यहाँ पे एक रेसिस्टेंस है 295 के आसपास। अगर बाय करना है तो इसके ऊपर अगर सेटल होता है तो बाय कीजिए, और बाइंग में हो तो 254 का यहाँ पे टॉप लॉस लगाना पड़ेगा। ओवरऑल ट्रेंड बहुत यहाँ पे स्ट्रांग है। एक बार ब्रेकआउट होने दो या फिर ये लेवल पे यहाँ पे बाउंस होने दो, तभी आप क्लियर कट यहाँ पे बाय कीजिए। ओवरऑल ट्रेंड में इसका स्ट्रांग कहूँगा। नेक्स्ट जो HDFC life Mangesh करके उन्होंने मुझे पूछा, तो HDFC life का ओवरऑल चार्ट देखो तो यहाँ पे ये लॉन्ग टर्म में अप ट्रेंड में, लेकिन करंट इसमें एक कंसोलिडेशन चल रहा है। अच्छा खासा ऊपर जाने के बाद एक बार ऊपर भी क्लोज किया था, फिर से नीचे आ रहा है। तो यहाँ पे इसका जो सपोर्ट है 688, यहाँ पे कुछ पॉजिटिव कैंडल बनाने दो, तो उसके बाद अगर वो ऊपर जाता है तो 684 का टॉप लॉस लगा के आप बाय कीजिए। तो यहाँ पे वेट एंड वॉच करना पड़ेगा। ये रेंज बॉन्ड है, तो ये रेंज के बाहर या ब्रेक होता है या फिर रेंज पे सपोर्ट लेके रिवर्स होता है, तभी आप बाइंग कर सकते हो। नेक्स्ट जो स्टॉक है विप्रो, हिमांशु जी ने मुझे विप्रो के बारे में पूछा। देखो यहाँ पे विप्रो ने लोअर हाई यहाँ पे बनाया और लोअर लो भी बना रहा है। फिलहाल आपने अगर बाय किया होगा तो इसको क्लोजिंग बेसिस पे टॉप लॉस लगा सकते हो 408 के नीचे अगर क्लोज होता है तो। यहाँ पे अगर पॉजिटिव कैंडल बना के रिवर्स होता है तो फिर भी आप 408 का टॉप लॉस लगा के होल्ड कर सकते हो। लेकिन अगर 408 के नीचे अगर ये क्लोज होता है तो इसको आप एक टॉप लॉस लगा दो, या फिर जिनको शॉर्ट करना है नया वो शॉर्ट कर सकते हैं। 381 का यहाँ पे टारगेट आ सकता है। नेक्स्ट जो है कि TCS, Girish जी करके उन्होंने मुझे पूछा। तो देखिए TCS भी जैसे कि सभी IT stock है, यहाँ पे अच्छे खासे रिवर्सल रैली के बाद एक रिवर्सल कर रहे हैं, थोड़ा नीचे आ रहे हैं, प्रॉफिट बुकिंग हो रहा है। TCS एक अच्छे लेवल पे खड़ा है 2883। यहाँ पे अगर ये लेवल पे ये सपोर्ट लेता है तो आप बाइंग कर सकते हो। एक ग्रीन कैंडल आने दो और नीचे का 2883 का ही टॉप लॉस लगा के इसको बाय कर सकते हो। लेकिन अगर इसके नीचे क्लोज देता है तो यहाँ पे थोड़ा सा एक शॉर्ट टर्म में थोड़ा सा एक निगेटिव हो सकता है। नेक्स्ट जो स्टॉक है कि दीपक नाइट्रेट, गिरीश जी ने मुझे पूछा, तो यहाँ पे दीपक नाइट्रेट का पूरा चार्ट देख लेते हैं। बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस इस स्टॉक ने किया है। और यहाँ पे जैसे कि एक स्टॉक बहुत भागने के बाद थोड़ा सा एग्जॉस्ट होता है, तो ये एग्जॉस्ट इसमें है, तो यहाँ पे अगर बाय किया हुआ तो 1330 का एक टॉप लॉस यहाँ पे लगा दो। अभी इसमें नया बाइंग लेना है, 1462 के ऊपर ब्रेकआउट होता है तो बाय कीजिए, या फिर यहाँ पे नीचे आने के बाद 1330 का सपोर्ट लेके रिवर्स होता है तभी बाय कीजिए। फिलहाल इसको थोड़ा सा अवॉइड कीजिए। यहाँ पे सेलिंग कहाँ तक आता है वो देखना पड़ेगा। सेलिंग प्रेशर कैंडल बिल्कुल यहाँ पे आया है। नेक्स्ट जो स्टॉक है कि HUL, Wasim जी करके उन्होंने पूछा है, हिंदुस्तान यूनिलीवर।
मोस्ट ऑफ the जो है कि FMCG stock में यहाँ पे बहुत सेल ऑफ हो रहा है। यहाँ पे HUL का एक सपोर्ट है और 2118 का यहाँ पे, तो बाइंग किया होगा तो उसको टॉप लॉस लगा सकते हैं। फिलहाल इसको बाइंग रिकमेंडेशन मैं नहीं दूंगा। अगर यहाँ पे कोई ग्रीन कैंडल आके रिवर्स होता है तो बाई करो और नीचे का इसको जो है कि 2118 का टॉप लॉस लगा सकते हो। और नेक्स्ट जो RVNL जो है कि मिस्टर KG उन्होंने पूछा है, तो यहाँ पे RVNL का जो स्टॉक है क्लियर कट आपको रेंज बाउंड दिख रहा है। यहाँ पे जैसे कि आपने चार्ट पैटर्न देखो, चार्ट पैटर्न के ऊपर ही अच्छा चलता है। तो अभी का जो चार्ट पैटर्न है रेक्टेंगल है, तो रेक्टेंगल ब्रेकआउट होने दीजिए। 33 के ऊपर अगर जाता है और होल्ड करता है तो आप इसमें बाइंग कर सकते हो। फिलहाल वेट एंड वॉच करना पड़ेगा। मैकडोवल एन के बारे में मुझे सुब्रमण्यम जी करके उन्होंने पूछा है, तो मैकडोवल एन का जो चार्ट देखो तो यहाँ पे बहुत निगेटिव है, एक सपोर्ट भी ब्रेक किया है, तो शायद वो अगर 398 तक यहाँ तक आ सकता है। अगर आपको फ्राइडे का लो को अगर ये ब्रेक करता है तो आप उसको शॉर्ट कर सकते हो, नीचे का टारगेट रख सकते हो। नया बाइंग करना है तो जब भी ये 498 के पास आता है तभी आप 486 का टॉप लॉस लगा के बाइंग कर सकते हो। फिलहाल यहाँ पे बाइंग रिकमेंडेशन नहीं है, उल्टा यहाँ पे सेलिंग रिकमेंडेशन है। नेक्स्ट जो है कि इंडियन ऑयल के बारे में मुझे विनायक जी करके उन्होंने पूछा है, तो इंडियन ऑयल का चार्ट देख लेते हैं। इसका चार्ट अगर हम देखोगे तो जो ट्रेंड देखो तो ये अप ट्रेंड है और इसको मैं एक्सटेंड भी करता हूँ तो ट्रेंड लाइन निकाल के, तो इसका अप ट्रेंड अभी तक कंटिन्यू है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा साइड मूव हो गया है करंटली। तो अगर इसमें नया बाइंग होगा तो 104 के ऊपर ही जाता है तो इसमें नया बाइंग हो सकता है। अदरवाइज बाइंग क्या होगा तो ये ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट होता है उसके ऊपर देखना। अगर ये ट्रेंड लाइन के नीचे दो रेड क्लोज होता है तो यहाँ पे आपको एग्जिट करना पड़ेगा। ओवरऑल करंट ट्रेंड अभी तक पॉजिटिव है। तो दोस्तों इतने स्टॉक थे जिनके बारे में आपने मुझे पूछा, ये मेरे टेक्निकल यूज है, ऐसा कुछ भी नहीं कि नेक्स्ट वीक में ये स्टॉक या इंडेक्स ऐसे ही चलने चाहिए। इसमें आपको ट्रेड करना है तो आपके फाइनेंशियल एडवाइजर का सलाह लेकर आप इसमें ट्रेड कीजिए।
तो हाय फ्रेंड्स, कैसे लगा वीडियो आपको? अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, इसको शेयर कीजिए और आपके कमेंट्स भी दीजिए। दोस्तों ऐसे आपको टेक्निकल ऐसे सीखना है मेरे साथ तो आप मेरे साथ सीख सकते हो। इसके डिटेल हम लोग अगर आप हमको कॉल करते हैं दिए गए नंबर के ऊपर तो हम आपको डिटेल देंगे, या फिर हमारी वेबसाइट है stockgurudeepak.in, वहाँ पे जाके हमारे कोर्स की जानकारी आप पा सकते हो। दोस्तों जैसे कि लास्ट वीक में मैंने 2 दिन वीडियो नहीं बनाए थे because of some कुछ पर्सनल प्रॉब्लम्स, लेकिन नेक्स्ट वीक से मैं रेगुलर वीडियो भी बनाऊंगा और अपने जो एजुकेशनल वीडियोज़ हैं कैंडलस्टिक के चल रहे हैं वो भी मैं बनाऊंगा। उसको आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक they दो और शेयर भी करो तो मुझे भी हौसला मिलेगा कि और नए वीडियो बनाने के लिए। दोस्तों तो नेक्स्ट वीक में मिलेंगे। जय हिंद।